Everyone, welcome to my channel Gyan Anveshan. आज हम अपनी इस वीडियो में डिस्कस करने वाले हैं बहुत ही इंपॉर्टेंट current affairs की सीरीज़ को। तो ये weekly current affairs रहेंगे हमारे, जिसमें हम डिस्कस करेंगे 25 से लेकर के 31 October तक के जितने भी इंपॉर्टेंट न्यूज़ हो। ओके, तो चलिए शुरू करते हैं। मेरा नाम है समीक्षा सिंह और ये वीडियो बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है ऑल गवर्नमेंट एस्पायरेंट्स के लिए, तो प्लीज़ इसे पूरा ज़रूर देखें। ओके, तो पहला क्वेश्चन है हमारा, जून 2021 तक किस देश को अंतर्राष्ट्रीय श्रम संगठन आईएलओ के शासी निकाय के अध्यक्ष के रूप में नियुक्त किया गया है? तो ऑप्शन है हमारे, option A Brazil, Australia, Bharat, Russia and France. तो इसका जो करेक्ट ऑप्शन है वो है भारत। तो नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, शहरी विकास शिक्षा प्रणाली में सुधारों की शुरुआत करने के लिए नीति आयोग द्वारा गठित सलाहकार पैनल के प्रमुख के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? तो हाल हाल ही में नीति आयोग के जो प्रमुख चुने गए हैं, तो चलिए देखते हैं ऑप्शंस में कौन है वो। तो सबसे पहला है अमिताभ कांत, सेकंड है राजीव कुमार, थर्ड है अरविंद पनागरिया और फोर्थ है हमारा विवेक देवरॉय एंड फिफ्थ है हमारा रंजीत राणा। तो इसका जो करेक्ट ऑप्शन है वो है राजीव कुमार। ओके, तो क्वेश्चन नंबर थ्री पे चलते हैं। विश्व स्तर पर संयुक्त राष्ट्र दिवस कब मनाया जाता है? संयुक्त राष्ट्र दिवस अभी हाल ही में मनाया गया था, आपको याद भी होगा ये। तो चलिए ऑप्शंस में देखते हैं, twenty first of October, twenty second of October, third twenty third of October and twenty four and twenty five. तो करेक्ट जो ऑप्शन है वो है ऑप्शन नंबर डी इसका, यानी ट्वेंटी फोर ऑफ October को संयुक्त राष्ट्र दिवस मनाया गया था हाल ही में। ओके, तो नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर फोर, प्रधानमंत्री ग्राम सड़क योजना पीएमजीएसवाई को लागू करने के लिए किस जिले ने शीर्ष तीस जिलों की सूची में सबसे ऊपर है? तो हाल ही में एक सूची लागू की गई है जिसमें जो जिला सबसे ऊपर है, चलिए ऑप्शंस देखते हैं, मंडी, देहरादून, शिमला, लेह और कांगड़ा। तो इसका जो करेक्ट ऑप्शन है वो है मंडी। अब नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं, क्वेश्चन नंबर फाइव, विश्व पोलियो दिवस यानी वर्ल्ड पोलियो डे किस दिन मनाया किस दिन मनाया जाता है? तो पोलियो आपको पता ही होगा, जो फिजिकली रिटार्डेशन हो जाती है बेसिकली, जो बॉडी का या तो एक पैर काम नहीं करने लगता या फिर एक हाथ काम नहीं करने लगता, तो ठीक है, तो ये बेसिकली एक डिजीज़ होती है, तो वो एक डे सेलिब्रेट किया जाता है। तो देखते हैं कब सेलिब्रेट करते हैं उसे, twenty four, twenty three, twenty five October, twenty eight and twenty nine October. तो इसका जो करेक्ट ऑप्शन है वो है ट्वेंटी फोर ऑफ October, यानी चौबीस October को हर साल वर्ल्ड पोलियो डे मनाया जाता है। ओके, तो क्वेश्चन नंबर सिक्स है हमारा साद हरीरी को हाल ही में किस देश के प्रधानमंत्री के रूप में नियुक्त किया गया है? साद हरीरी, आपको नाम से ही लग रहा होगा ये किसी अरब कंट्री का है। तो ऑप्शंस देखते हैं, कतर, साइप्रस, लेबनान और कुवैत और ओमन। तो ये जो प्रेसिडेंट जो चुने गए हैं, सॉरी प्रधानमंत्री जो चुने गए हैं वो हैं लेबनान के, जिसका नाम है साद हरीरी। ओके, अब नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा सेवन, संयुक्त राष्ट्र, संयुक्त राष्ट्र क्या है? यूनाइटेड नेशंस द्वारा मान्यता प्राप्त विश्व विकास सूचना दिवस के रूप में किस दिन मनाया जाता है? तो विश्व विकास यानी वर्ल्ड डेवलपमेंट सूचना दिवस, ठीक है, वर्ल्ड, ओके ऑप्शंस देखते हैं, 18 October, 24, 27, 30 एंड 22। अभी रिसेंट में ये बनाया गया था, तो इसका जो करेक्ट ऑप्शन है वो है 24 of October. Okay, question number eight, हाल ही में I F M के एक सौ नब्बेवें सदस्य के रूप में कौन सा देश शामिल हुआ है? तो ऑप्शंस देखते हैं, अंडोरा, अर्मेनिया, तिमोर लेस्ते, मोगर मेडागास्कर। मेडागास्कर यही है, अपने इंडियन ओशियन में ही है, अफ्रीका के साइड में, एंड सैन मैरी मैरिनो। तो इसका जो करेक्ट ऑप्शन है वो है अंडोरा। ओके, तो क्वेश्चन नंबर नाइन, 2020, 2020 में संयुक्त राष्ट्र अपनी स्थापना की वर्षगांठ मना रहा है। तो हाल ही में 2020 में संयुक्त राष्ट्र ने अपनी स्थापना दिवस मनाया था। तो ये बेसिकली सेवेंटी फिफ्थ एनिवर्सरी थी। ऑप्शंस में जो डी ऑप्शन है वो इसका करेक्ट है। ओके, तो ये बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, इससे रिलेटेड मतलब डिटेल्स में भी क्वेश्चन हो सकता है, पूछ ले जाएँ, तो इसे आप डिटेल में ज़रूर पढ़ लें। ओके, तो क्वेश्चन नंबर टेन है हमारा, अक्टूबर 2020 जून 2021 की अवधि के लिए आईएलओ की गवर्निंग बॉडी के नए अध्यक्ष के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? तो ऑप्शंस देखते हैं, Nivedita Shukla Verma, option B Kundan Kumar, option C Apurva Chandra, option D Krishnendra Pratap Singh, option E है रोहन वर्मा। तो इसका जो करेक्ट आंसर है वो है निवेदिता शुक्ला वर्मा, जिन्हें 10 अक्टूबर से 10 अक्टूबर 2020 से जून 2021 की अवधि के लिए आई I L O की गवर्निंग बॉडी के नए अध्यक्ष यानी चेयरपर्सन के रूप में चुना है। ओके, क्वेश्चन नंबर इलेवन, प्रधानमंत्री ग्राम सड़क योजना योजना यानी P M G S Y किस वर्ष में शुरू की गई थी? तो ऑप्शंस देखते हैं 2040 और 2000, 2017, 1995 एंड 2005। तो इसका जो करेक्ट ऑप्शन है वो है 2000, यानी 2000 में P M G S Y यानी प्रधानमंत्री ग्राम सड़क योजना का शुभारंभ हुआ था। क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व, निम्नलिखित में से किस बैंक ने टोयोटा किर्लोस्कर मोटर टी के एम के साथ गठजोड़ किया है जिससे बैंक बाद वाले द्वारा बेची जाने वाली वाहनों की पूरी श्रृंखला के लिए पसंदीदा फाइनेंसरी में से एक होगा? तो ऑप्शंस देखते हैं, Canara bank, bank of India, Punjab national bank यानी जिसे हम कहते हैं पी एन बी, और डी है हमारा Indian bank and E option है हमारा बैंक ऑफ बड़ौदा। तो इसका जो करेक्ट ऑप्शन है वो है बैंक ऑफ बड़ौदा यानी बी ओ बी। ओके, और एक और है बैंक है हमारी बैंक ऑफ इंडिया, वो अलग है जो ऑप्शन बी में दे रखा है, कंफ्यूज होने की ज़रूरत नहीं है इन दोनों में। ओके, तो क्वेश्चन नंबर थर्टीन है हमारा, ब्लैंक ने भारत में डिजिटल पहले कार्यक्रम का विस्तार करने के लिए अटलांटिस के साथ साझेदारी की है। तो ऑप्शन देखते हैं, पेटीएम, रुपए, वीज़ा, मास्टर कार्ड और फ़ोन पे। तो ऑप्शन डी जो है हमारा मास्टर कार्ड, वो इसका करेक्ट आंसर होगा। क्वेश्चन नंबर फिफ्थ फोर्टीन पे चलते हैं। फोर्टीन है हमारा विश्व पोलियो दिवस, अभी इस, हम इसको डिस्कस कर चुके हैं, अभी रिसेंट में सेलिब्रेट किया गया है। इसका जो थीम थी वो क्या थी, ये बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, डे भी पूछ लेते हैं और जो डे डे सेलिब्रेट किए जाते हैं उनकी थीम बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होती है क्योंकि वो हर साल बदलती हैं कंडीशन को देखते हुए। तो इसकी जो थीम थी वो बेसिकली क्या थी, ऑप्शन देखते हैं, प्रगति की कहानियाँ अतीत और वर्तमान, end polio now, make history today. अब इसका है I want to end polio and D option है हमारा पोलियो के खिलाफ एक जीत वैश्विक स्वास्थ्य के लिए एक जीत है। और ऑप्शन जो ई है पोलियो उन्मूलन के अनसंग हीरोज़ का उत्सव, तो अनसंग हीरोज़ का उत्सव बेसिकली। तो इसका जो ऑप्शन डी है हमारा क्या, यानी पोलियो के खिलाफ एक जीत वैश्विक स्वास्थ्य के लिए एक जीत है। तो इसका जो ये ऑप्शन डी है वो करेक्ट आंसर है किसका, जो अभी रिसेंट में वर्ल्ड पोलियो डे सेलिब्रेट किया गया था। ओके, तो बहुत ही ज़्यादा इम्पोर्टेंट है ये आपके लिए। अब नेक्स्ट क्वेश्चन है इसी टॉपिक से, विश्व पोलियो दिवस की स्थापना रोटरी इंटरनेशनल ने ब्लैंक के जन्म के उपलक्ष्य में की थी। तो ऑप्शंस देखते हैं, इसकी स्थापना देखते हैं बेसिकली कब की गई थी, किसने की थी। तो ऑप्शंस देखते हैं हम, Jonas Salk, Albert Calmette, Adolf von West Behring को ईमेल करें, ठीक है, और एडवर्ड जेनर और लुइस पाश्चर। तो लुइस पाश्चर तो नहीं होगा, ये तो बायो, बायो वाले हैं। ओके, तो इसका जो करेक्ट आंसर है वो है जोनास साल्क। ओके, तो चलिए क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन पे चलते हैं। प्रधानमंत्री मोदी ने 24 अक्टूबर 2020 को किस राज्य में किसान सूर्योदय योजना की शुरुआत की है? तो ऑप्शन देखते हैं हम, मध्य प्रदेश, गुजरात, उड़ीसा, बिहार। तो इसका जो करेक्ट ऑप्शन है वो है गुजरात, यानी गुजरात में 24 अक्टूबर को किसान सूर्योदय योजना का शुभारंभ किया गया है। तो चलिए देखते हैं अपने गुजरात स्टेट की, बहुत ही अच्छा स्टेट है ये अपने इंडिया का। तो वहाँ के जो कैपिटल है वो है गांधीनगर, और वहाँ के जो रिसेंट में जो गवर्नर हैं वो हैं आचार्य देवव्रत, और चीफ मिनिस्टर है वहाँ के विजय रूपानी। ओके, तो चलिए आगे चलते हैं क्वेश्चन नंबर सेवनटीन पे। किस राष्ट्र ने कोई मुखौटा कोई सेवा नीति शुरू की है? यानी नो मास्क नो मतलब ना कोई सेवा और ना ही कोई मुखौटा, मास्क से उससे रिलेटेड है ये। तो बेसिकली तो देखते हैं किस इसका जो करेक्ट ऑप्शन है वो क्या है, भारत, नेपाल, बांग्लादेश और पाकिस्तान। तो इसका जो करेक्ट ऑप्शन है वो है बांग्लादेश। तो बांग्लादेश अपना पड़ोसी देश है। ओके, तो जहाँ की कैपिटल है टाका, और बांग्लादेश की जो सॉरी जहाँ की जो करेंसी है वो है टाका, और वहाँ की जो कैपिटल है, राजधानी है, वो है ढाका। तो इसमें बहुत ज़्यादा कंफ्यूजन होता है, मैं खुद कंफ्यूज हो गई। ओके, तो <laughs> what ever. Question number eighteen, प्रधानमंत्री एन एस एस वी निधि योजना के तहत किस राज्य ने पहला स्थान हासिल किया है? तो प्रधानमंत्री एस वी निधि योजना के तहत जो पहला स्थान प्राप्त करने वाला जो राज्य है वो है हमारा उत्तर प्रदेश। ओके, तो उत्तर प्रदेश तो पता ही होगा, यहाँ की क्या है कैपिटल लखनऊ है, और यहाँ के जो चीफ मिनिस्टर है वो है योगी आदित्यनाथ। तो चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं, क्वेश्चन नंबर नाइनटीन। बहरीन और यूएई के बाद पिछले दो महीनों में इजराइल के साथ संबंधों को सामान्य बनाने वाला तीसरा राष्ट्र कौन सा बन जाएगा?
तो इसके जो ऑप्शंस हैं वो हैं सऊदी अरब, कुवैत, कतर और सूडान। तो सूडान जो है बहराइन और बहरीन और यूएई के बाद में इज़राइल के साथ जो ट्रीटीज़ हुई हैं उनके संबंध को सुधारने के लिए और बेसिकली जो रिलेशंस हैं उनको अच्छा करने के लिए, तो थर्ड जो कंट्री है वो है सूडान। ओके, अब नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस राष्ट्र ने, क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी, किस राष्ट्र ने देश में कोविड नाइन्टीन वैक्सीन के लिए विश्व बैंक से 500 मिलियन समर्थन की मांग की है? तो ऑप्शन देखते हैं, बांग्लादेश, नेपाल, पाकिस्तान, श्रीलंका। तो बांग्लादेश ने 500 मिलियन की जो है समर्थन की मांग की है कि वो उन्हें समर्थन दें, किसके लिए? कोविड नाइन्टीन वैक्सीन के लिए। और किससे की है? वर्ल्ड बैंक से, जो कि सारे कंट्रीज़ को फंडिंग प्रोवाइड करता है, एक मतलब सेंट्रल रेगुलेटरी बॉडी है सारी कंट्रीज़ के लिए फॉर करेंसी बेसिस के लिए। ओके, तो 21 क्वेश्चन, फरवरी 2021 तक वित्तीय कार्रवाई कार्यबल एफ टी एफ ग्रे सूची में कौन सा देश बना रहेगा? तो ऑप्शन देखते हैं, सीरिया, सूडान, ईरान, पाकिस्तान। तो इसका जो करेक्ट ऑप्शन है पाकिस्तान, और पाकिस्तान जो है अपना नेबर कंट्री है। ओके, ये तो आपको सबको पता ही होगा। ओके, चलिए क्वेश्चन नंबर 22, निम्नलिखित देशों में से कौन अंतर्राष्ट्रीय श्रम संगठन का सदस्य नहीं है? तो ऑप्शन है हमारे भूटान, बांग्लादेश, नेपाल, पाकिस्तान। तो इसका जो करेक्ट ऑप्शन है वो है भूटान, जो कि क्या नहीं है, अंतर्राष्ट्रीय श्रम संगठन का जो है मेंबर नहीं है। ओके, तो क्वेश्चन नंबर 23, भारत ने किस राष्ट्र के साथ बीईसीए समझौते पर हस्ताक्षर किए हैं? तो ऑप्शन देखते हैं, संयुक्त राज्य अमेरिका, फ्रांस, जर्मनी, जापान। तो बीईसीए समझौते पर हस्ताक्षर जो किए हैं हाल ही में भारत के साथ, तो वो किए हैं संयुक्त राज्य राज्य अमेरिका यानी USA, United States of America. तो चलिए अपने नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं, क्वेश्चन नंबर 24। तो क्वेश्चन नंबर 24 है हमारा, किस एयरलाइन ने भारत में अपने यात्रियों के लिए कोविड नाइन्टीन परीक्षण की सु-, सुविधा शुरू की है? तो फैसिलिटी जो स्टार्ट की है वो की है। ऑप्शन देखते हैं सबसे पहले, ऑप्शन से एक आइडिया लग जाता है कि किस किस तरीके से हमें गुमराह करने का प्रयास किया जाता है परीक्षाओं में। तो ऑप्शन देखते हैं, विस्तारा, इंडिगो, एयर इंडिया, स्पाइसजेट। तो इसका जो करेक्ट ऑप्शन है स्पाइसजेट। स्पाइसजेट एक एयरलाइन का नाम है। ओके, तो चलिए नेक्स्ट पे चलते हैं, क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी फाइव। तो किस राष्ट्र ने कहा कि वह ताइवान को अमेरिका हथियारों की बिक्री पर आवश्यक उपाय करेगा? तो ऑप्शंस देखते हैं, उत्तर कोरिया, चाइना, जापान और भारत। तो ये कहा है किसने? चाइना ने। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी सिक्स, सत्ताईस अक्टूबर 2020 को किस राष्ट्र में एक मदरसे में भारी विस्फोट हुआ? तो ऑप्शंस देखते हैं हम। अभी जो है, जो जहाँ पे जो ब्लास्ट हुआ है किस दिन? सत्ताईस अक्टूबर को। कहाँ पे? एक मदरसे में। मदरसा क्या होता है? मुसलमानों का एक जो है मिशनरी जैसा कहते हैं, एक एजुकेशनल सोसाइटी होती है, स्कूल कह सकते हैं, जिसमें बच्चों को क्या है, शिक्षा दी जाती है। ओके, छोटे बच्चों के लिए होता है ये, सॉरी सॉरी हायर एजुकेशन के लिए। ओके, तो ऑप्शन देखते हैं, पाकिस्तान, भारत, अफगानिस्तान और लेबनान। तो इसका जो करेक्ट ऑप्शन है पाकिस्तान है। ओके, तो क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी सेवन, किस राष्ट्र ने 2050 तक शून्य कार्बन उत्सर्जन प्राप्त करने का लक्ष्य रखा है? तो ज़ीरो कार्बन जो है उत्सर्जन मतलब जो कार्बन का जो जो फैक्ट्रीज वगैरह से बर्निंग होने के बाद जो निकलता है स्मोक, ठीक है। तो ऑप्शंस देखते हैं, संयुक्त राज्य अमेरिका, भारत, जापान, चीन। ओके, तो इसका जो करेक्ट ऑप्शन है वो है जापान। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी एट, किस देश ने अठारह व्यक्तियों को आतंकवादी के रूप में नामित किया है, जिसमें पाकिस्तान स्थित लश्कर लश्कर का शीर्ष कमांडर भी शामिल है? ऑप्शन ए है इसमें भारत, बी है फ्रांस, सी है श्रीलंका एंड डी है चाइना। तो अभी हाल ही में भारत ने जो है अठारह व्यक्तियों को आतंकवादी के रूप में नामित किया है, जिसमें से जो लश्कर है उसका एक जो शीर्ष कमांडर है, चीफ कमांडर, ठीक है, तो वो भी उसमें क्या है, इंक्लूडेड है, वो भी शामिल है उसमें। तो क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी नाइन देखते हैं, इन्फेंट्री दिवस कब मनाया जाता है? तो देखते हैं कब सेलिब्रेट किया जाता है इसे, twenty seven of October, twenty eight October, thirty October और वन नवंबर। ओके, तो ये कब करते हैं? ट्वेंटी सेवन ऑफ अक्टूबर। ये डेज इतने इम्पोर्टेंट हैं और इतने ज़्यादा हैं ना, मतलब इनको याद करना इजी नहीं है। तो इससे अच्छा है कि आप जो है मंथली या फिर वीकली जो है current affairs की सीरीज़ देखते रहें और उसी से हो जाता है। ओके, उसे अगर आप एक दो दो से तीन बार उसे अगर आप देख लेंगे तो उसी से रिवाइज हो जाएगा, ठीक है। और किसी किसी का तो ब्रेन बहुत ज़्यादा शार्प होता है, एक ही बार में वो रिकॉल कर लेते हैं हर चीज़ को। तो चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। क्वेश्चन नंबर थर्टी, संयुक्त राष्ट्र वैश्विक जलवायु कार्रवाई पुरस्कार 2020 किसने जीता है? तो ऑप्शंस ए है ग्रीन पीस, ग्रेटा थुनबर्ग, राष्ट्रीय महासागरीय और वायुमंडलीय प्रशासन, ग्लोबल हिमालय एक्सपेडिशन। तो इसका जो करेक्ट ऑप्शन है वो है ग्लोबल हिमालयन एक्सपेडिशन। ओके, तो क्वेश्चन नंबर थर्टी वन देखते हैं क्या है। तो क्वेश्चन नंबर थर्टी वन कह रहा है हमारा, किस राज्य सरकार ने बिन परमिट के राज्य में शराब लेने पर प्रतिबंध लगाया है? तो ऑप्शन है हमारे झारखंड, उड़ीसा, आंध्र प्रदेश, तेलंगाना। तो इसका जो करेक्ट ऑप्शन है वो है आंध्र प्रदेश। जहाँ के जो है चीफ मिनिस्टर है वो है विश्वभूषण हरिचंदन और गवर्नर हैं वो हैं वाई एस जगन मोहन रेड्डी और यहाँ की जो कैपिटल है वो है तीन है। ओके, तो क्वेश्चन नंबर थर्टी टू, मोरक्को नियंत्रित पश्चिमी सहारा में वाणिज्य दूतावास खोलने वाला अरब देश का पहला राष्ट्र कौन सा बन गया है? तो ऑप्शंस देखते हैं, सऊदी अरब, संयुक्त अरब अमीरात, कतर, जॉर्डन। तो इसका जो ऑप्शन बी है वो है करेक्ट है, संयुक्त अरब अमीरात यानी United States sorry UAE. Okay, UAE कहते हैं इसे। क्वेश्चन नंबर थर्टी टू, मोरक्को नियंत्रित पश्चिमी सहारा में वाणिज्य दूतावास खोलने वाला अरब देश का पहला राष्ट्र कौन सा बन गया है? तो इसका जो ऑप्शन बी दे रखा है संयुक्त अरब अमीरात यानी यूएई। ओके, तो इसका करेक्ट ऑप्शन है ये। तो क्वेश्चन नंबर थर्टी थ्री, किस राष्ट्र ने भारतीय नौसेना को एफ एटीन नौसैनिक लड़ाकू जेट की पेशकश की है? तो ऑप्शंस देखते हैं, फ्रांस, ब्रिटेन, अमेरिका, रशिया। तो इसका जो ऑप्शन सी है वो है करेक्ट है यानी अमेरिका। ओके, और अमेरिका में अभी क्या है, वोटिंग चल रही है किसकी, प्रेसिडेंट की, प्रेसिडेंट इलेक्शन चल रहे हैं वहाँ पे। तो क्वेश्चन नंबर थर्टी फोर, किस राज्य केंद्र शासित प्रदेश यानी यूटी के मुख्यमंत्री राज्य सरकार को नोटिस में प्रदूषण फैलाने वाली गतिविधियों को लाने के लिए एक एक ऐप लॉन्च करेंगे? तो ऑप्शंस देखते हैं, पंजाब, उत्तर प्रदेश, हरियाणा, दिल्ली। तो इसका जो करेक्ट है वो है दिल्ली। ओके, तो दिल्ली के जो सीएम है वो हैं अरविंद केजरीवाल। आपके आम आदमी पार्टी के जो नेता हैं। और दिल्ली खुद एक इंडिया की कैपिटल है हमारे कंट्री की, और क्या है, यूनियन टेरिटरी है। It is not a state, it is territory, union territory. Okay, तो कंफ्यूज होने की ज़रूरत नहीं है इसमें। क्वेश्चन नंबर थर्टी फाइव, किस राज्य ने अंतरजातीय विवाहित जोड़ों को प्रोत्साहन प्राप्त करने में मदद करने के लिए एक पोर्टल लॉन्च किया है? तो ऑप्शन देखते हैं, तेलंगाना, तमिलनाडु, कर्नाटक, उड़ीसा। तो ऑप्शन डी जो है वो क्या है, उड़ीसा, जो कि करेक्ट आंसर है इसका। अब अगर हम बात करें उड़ीसा की, तो उड़ीसा की जो कैपिटल है वो है भुवनेश्वर और गवर्नर है वहाँ के गणेशी लाल और चीफ मिनिस्टर हैं Naveen Patnaik. Question number thirty six, DGCA ने निर्धारित अंतर्राष्ट्रीय वाणिज्यिक यात्री सेवाओं पर निलंबन को कब तक बढ़ा दिया है? तो ऑप्शन देखते हैं, थर्टी नवंबर, फिफ्टीन नवंबर, ट्वेंटी फाइव नवंबर, ट्वेंटी नवंबर। तो इसका जो करेक्ट ऑप्शन है वो है ऑप्शन नंबर ए, यानी thirtieth November. Question number thirty seven, G S K और सैनोफी ने कोवैक्स सुविधा की समर्थन करने की योजना बनाई है, जिसमें कितने कोविड नाइन्टीन वैक्सीन की खुराक है? तो ऑप्शन देखते हैं, ऑप्शन ए है हंड्रेड मिलियन, ऑप्शन बी है two hundred million, option C है three hundred million and option D है वन फाइव ज़ीरो मिलियन, यानी डेढ़ सौ मिलियन। ओके, तो इसका जो ऑप्शन है option B two hundred million वो करेक्ट है। तो क्वेश्चन नंबर थर्टी एट पर चलते हैं। चीन किस क्षेत्र में दुनिया के सबसे अधिक ऊंचाई वाले क्लाउड कंप्यूटिंग डेटा सेंटर का निर्माण कर रहा है? तो ऑप्शंस देखते हैं, ताइवान, हांगकांग, बीजिंग और तिब्बत। ओके, तो तिब्बत में क्या है, जो विश्व का सबसे ऊंचा क्लाउड कंप्यूटिंग डेटा सेंटर का निर्माण कर रहा है क्या? चाइना। चाइना जो कंट्री है वो। और अगर हम बात करें तिब्बत की, तो ये तिब्बत क्या है, अपने अगर इंडिया से अगर आप नॉर्थ ईस्ट में जाते हैं हिमालय से ऊपर, तो वो सारा एरिया तिब्बत का ही है, जिस पे जो है काफ़ी एरिया में चाइना ने इलीगली जो है अपना आधिपत्य स्थापित कर रखा है, कब्जा कर रखा है। क्वेश्चन नंबर थर्टी नाइन, भारत ने ग्यारह हज़ार कोल्ड वेदर क्लोथिंग सिस्टम की खरीद किस राष्ट्र की सशस्त्र सेना से की है? ऑप्शन देखते हैं, फ्रांस, रशिया यानी रूस जिसे हम हिंदी में रूस कहते हैं, संयुक्त राज्य, जापान। तो इसका जो करेक्ट ऑप्शन है वो है संयुक्त राज्य, जिसने क्या किया है, ग्यारह हज़ार कोल्ड वेदर क्लोथिंग सिस्टम की खरीद जो है की है। ओके, किसने? संयुक्त राज्य की सेना ने। ओके, तो चलिए आगे चलते हैं। क्वेश्चन नंबर फोर्टी, सात नवंबर को इसरो द्वारा कौन सा उपग्रह लॉन्च किया जाएगा? सात नवंबर को इसरो यानी इंडियन स्पेस रिसर्च ऑर्गेनाइजेशन, जो गवर्नमेंट ऑर्गेनाइजेशन है इंडिया की, तो वो एक उपग्रह लॉन्च करने वाला है। उसका नाम है, ऑप्शंस के थ्रू देखते हैं हम, A S O S X, E O S one, L V X two, P V S one. तो इसका जो करेक्ट ऑप्शन है वो है ई ओ एस वन। तो ऑप्शन बहुत ज़्यादा हेल्प करते हैं, अगर हम वन लाइनर पढ़ते हैं तो उसमें इतना क्लियर नहीं हो पाता है। ऑप्शन से यह है कि बाकी चीज़ों के बारे में जानने में हेल्प मिलती है। अगर आप उसे सर्च करें, आपके अंदर क्यूरियोसिटी हो कि ये चीज़ देखते हैं क्या है। तो चलिए बहुत हो गया बातें, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। फोर्टी वन, अनुभवी भाजपा नेता केशुभाई पटेल का निधन उनतीस अक्टूबर 2020 को हुआ था। उन्होंने किस राज्य के मुख्यमंत्री के रूप में कार्य किया था? तो ऑप्शंस देखते हैं, मध्य प्रदेश, गुजरात, महाराष्ट्र, पश्चिम बंगाल। तो इसका जो करेक्ट ऑप्शन है वो है बी यानी गुजरात। क्वेश्चन नंबर फोर्टी टू, भारत ने विकास परियोजनाओं के लिए मध्य एशिया के लिए लाइन ऑफ क्रेडिट का विस्तार करने का निर्णय लिया है। ऑप्शंस देखते हैं, one point five billion US dollar, two billion US dollar, three million US dollar, one billion US dollar. Okay, तो इसका जो करेक्ट ऑप्शन है वो है डी यानी वन बिलियन यूएस डॉलर। तो इसमें कंफ्यूज होने की ज़रूरत नहीं है, मिलियन छोटा होता है, बिलियन बड़ा होता है और वन मिलियन में लगभग दस लाख के करीब होता है। क्वेश्चन नंबर फोर्टी थ्री, केंद्रीय मंत्रिमंडल ने भारत और किस राष्ट्र के बीच स्वास्थ्य और चिकित्सा के क्षेत्र में समझौता ज्ञापन पर हस्ताक्षर किए हैं? तो ये किए हैं, ऑप्शन देखते हैं, कैमरून, नाइजीरिया, डेनमार्क और कंबोडिया। तो कंबोडिया इसका करेक्ट ऑप्शन है और कंबोडिया इंडिया से बहुत ही एंशिएंट टाइम से लिंक्ड है और बहुत ही ज़्यादा मतलब वहाँ पे पुराने पुराने बहुत मंदिर भी मिलते हैं। मिस्टीरियस प्लेस है, मतलब कि अभी तक पता नहीं चल पाया है कि किस तरीके से लिंक था ये, किस तरीके से हिंदुइज्म का इतना वो एक्सपोजर हुआ उस कंट्री में। तो चलिए फोर्टी फोर क्वेश्चन देखते हैं, किस राज्य ने, किस राज्य के मुख्यमंत्री एस धरनी पोर्टल लॉन्च किया है? तो ऑप्शन देखते हैं, तमिलनाडु, कर्नाटक, आंध्र प्रदेश, तेलंगाना। तो ऑप्शन जो डी है तेलंगाना वो करेक्ट है, जिसने एस धरनी पोर्टल लॉन्च किया है।
Question number forty five, who has developed a messaging application called secure application for the internet? तो मैसेजिंग हम जो एसएमएस भेजते हैं ना, वो उसके लिए एक एप्लीकेशन लॉन्च की है जिसका नाम है secure application for the internet. तो ये की है किसके लिए, किस किस ने जो है शुरू की है, ये की है। ऑप्शन देखते हैं डीआरडीओ, इसरो और इंडियन आर्मी, टेरिटोरियल आर्मी। तो बेसिकली ये की है जो है इंडियन आर्मी ने। तो अगर हम बात करें अदर ऑप्शंस की, यानी डीआरडीओ, तो ये फ्यूल वगैरह से जो है एनर्जी से रिलेटेड है। इसरो आपको पता ही है, इंडियन स्पेस रिसर्च ऑर्गेनाइजेशन, और टेरिटोरियल है टेरिटरीज़ की जो आर्मीज़ होती हैं वो। ओके, तो इसका जो करेक्ट ऑप्शन है वो है इंडियन आर्मी, जिसने क्या किया है, एक मैसेजिंग एप्लीकेशन लॉन्च की है, यानी secure application for the internet. तो option number question number forty six, Bharat ने किस सब्जी के बीज के निर्यात पर प्रतिबंध लगा दिया है? तो ऑप्शंस देखते हैं, टमाटो यानी टमाटर, मिर्ची, प्याज, चुकंदर। तो इसका जो ऑप्शन सी है वो है करेक्ट है, यानी प्याज। और हाल ही में प्याज के निर्यात पे भी प्रतिबंध लगाया था, ठीक है, और इसके बीज पे भी प्रतिबंध लगा दिया है। अब ऑप्शन क्वेश्चन नंबर फोर्टी सेवन, किस राज्य ने राज्यपाल के एक विधेयक को मंजूरी दी है जो सरकारी स्कूलों के छात्रों को चिकित्सा प्रवेश में सात दशमलव पाँच प्रतिशत आरक्षण प्रदान करना चाहता है? ये रेशियो आप याद रखना, जो परसेंटेज है वो। ओके, तो ऑप्शन देखते हैं, केरल, तमिलनाडु, कर्नाटक, तेलंगाना। तो इसका जो बी ऑप्शन है वो करेक्ट है, यानी तमिलनाडु। क्वेश्चन नंबर फोर्टी एट, ट्रेनों में महिला यात्रियों की सुरक्षा सुनिश्चित करने के लिए भारतीय रेलवे ने क्या पहल की है? तो ऑप्शन देखते हैं, मेरी सहेली, सारथी, शक्ति, जल लक्ष्मी, जे, सॉरी जेल जय लक्ष्मी। तो ऑप्शन जो ए है यानी मेरी सहेली, इसका करेक्ट ऑप्शन है, जो कि किसका नाम है, एक कैंपेन का नाम है जिसमें जो है फीमेल जो यात्री होती हैं उनको फीमेल पैसेंजर्स की सुरक्षा को देखते हुए। ओके, तो क्वेश्चन नंबर फोर्टी नाइन, किस देश की अर्थव्यवस्था ने चालू वित्त वर्ष की तीसरी तिमाही यानी तैंतीस प्रतिशत की आर्थिक वृद्धि दर्ज की है? ऑप्शंस देखते हैं, अमेरिका, चाइना, जापान, फ्रांस। तो इसका करेक्ट ऑप्शन है वो है ए यानी अमेरिका। क्वेश्चन नंबर फिफ्टी, किस मंत्रिमंडल ने हाल ही में भारत और किस राष्ट्र के बीच सूचना और संचार प्रौद्योगिकी क्षेत्र में सहयोग का विस्तार करने के लिए एमओसी को मंजूरी दी? ऑप्शंस देखते हैं, जर्मनी, फ्रांस, जापान, इंडोनेशिया। तो ऑप्शन जो है जो सी है वो इसका करेक्ट ऑप्शन है। ओके, अब चलते हैं हम क्वेश्चन नंबर 51 पे। किस राज्य ने पोस्ट कोविड उपचार क्लिनिक स्थापित करने का निर्णय लिया है? तो ऑप्शन देखते हैं, तमिलनाडु, केरल, महाराष्ट्र, उत्तर प्रदेश। तो इसका जो ऑप्शन बी है वो करेक्ट है, यानी केरल। अगर हम बात करें केरल की तो केरल जो कैपिटल है वो है तिरुवनंतपुरम। ओके, बड़ा लंबा सा नाम है, याद रखना है इसे। ओके, तो क्वेश्चन नंबर फिफ्टी टू, कुछ क्वेश्चंस और हैं हमारे सीरीज़ में। 29 ऑफ October 2020 को भारत ने आठवें संयुक्त आयोग की बैठक किस राष्ट्र के साथ आयोजित की? ऑप्शन देखते हैं, मैक्सिको, कनाडा, रूस, ऑस्ट्रेलिया। तो ऑप्शन जो ए है मैक्सिको, इसका करेक्ट आंसर होगा। क्वेश्चन नंबर 53, 29 October 2020 को निम्नलिखित राष्ट्रों के बीच एक भीषण आतंकी हमला हुआ। इटली, अफगानिस्तान, ट्यूनेशिया, फ्रांस। तो इसका जो ऑप्शन डी है वो करेक्ट है, यानी फ्रांस। तो क्वेश्चन नंबर 54 है हमारा, नासा ने निम्नलिखित वेधशाला में से किसने चंद्र का चंद्रमा की सतह पर पानी की खोज की है? ऑप्शंस देखते हैं, हेल हेलियोस्फेयर, नासकॉम, सोफिया, मॉलवे, टेस। तो इसका जो ऑप्शन सी है वो करेक्ट है, यानी सोफिया। सोफिया ने क्या किया है? चंद्रमा की सतह पर पानी की खोज की है। ओके, तो क्वेश्चन नंबर 55, एएसआई के साथ निम्नलिखित में से किस संस्थान ने स्मारकों की बहाली के लिए दो इता, इतालवी संस्थानों के साथ एक समझौता ज्ञापन हस्ताक्षर किए हैं? तो ऑप्शन देखते हैं, IIT Roorkee, IIT Guwahati, IIT Delhi, IIT Kanpur, IIT Madras. तो ऑप्शन जो डी है आईआईटी कानपुर करेक्ट ऑप्शन होगा इसका। तो चलिए नेक्स्ट पे चलते हैं। निम्नलिखित में से किस देश ने कहा कि वह 2050 तक शून्य कार्बन उत्सर्जन प्राप्त करेगा? तो ये ऑप्शन हम डिस्कस कर चुके हैं। तो इसका जो करेक्ट आंसर है वो है जापान। क्वेश्चन नंबर 57, छः वर्षीय अंजार मुस्तैनी अली किस देश के आईसीसीआर द्वारा आयोजित वैश्विक कला प्रतियोगिता जीती है? तो ऑप्शंस देखते हैं, पाकिस्तान, बांग्लादेश, श्रीलंका, वियतनाम, इंडोनेशिया। तो इसका जो करेक्ट आंसर है वो है बांग्लादेश। तो क्वेश्चन नंबर 58 है हमारा, निम्नलिखित में से किस कंपनी ने अपने प्लेटफॉर्म पर डिजिटल गोल्ड लॉन्च किया है? तो ऑप्शंस देखते हैं, भारत पे, Raise Razorpay, Amazon, Google Pay, Paytm. तो भारत पे ने इसको लॉन्च किया है। क्या? Digital gold launch, digital gold जो होता है उसको। ओके, तो क्वेश्चन नंबर 59, भारतीय सेना द्वारा शुरू किए गए सुरक्षित संदेश अनुप्रयोग का नाम संदेश अनुप्रयोग के रूप में टेलीग्राम और व्हाट्सएप के समान है। तो ऑप्शंस देखते हैं, एस ए आई इसका करेक्ट ऑप्शन होगा। अदर ऑप्शंस को देखते हैं, secure message, G I M S, Samvad, army messenger. तो इसका जो, जो ये मैसेंजर है वो है साई, इसका जो करेक्ट ऑप्शन है। तो नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा लास्ट क्वेश्चन है ये सीरीज़ का, क्वेश्चन नंबर 60, निम्नलिखित में से किसे भारत के नए मुख्य सूचना आयोग के आयुक्त के रूप में नियुक्त किया गया है? तो ऑप्शंस देखते हैं, बिमल जुल्का, रजत कुमार, यशवर्धन कुमार सिन्हा, उदय माहूरकर, रविदास खन्ना। तो इसका जो ऑप्शन सी है वो करेक्ट होगा, यानी यशवर्धन कुमार सिन्हा। ओके, तो उम्मीद है आपको ये सीरीज़ पसंद आई होगी, और पसंद आई हो तो आप इसे प्लीज़ अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर करें जिन्हें भी ना पता हो। तो चलिए मिलते हैं अपनी अगली वीडियो में। ओके, तब तक के लिए बाय, अपना ख्याल रखिए सभी, बहुत ही ज़्यादा पेंडेमिक चल रहा है। Okay, bye.